आज आपके लिए मैं लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी, यमी और घर में बहुत ही आसान तरीकों से बनने वाली गार्लिक चिली चाउमीन की रेसिपी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने गार्लिक चिली चाउमीन की रेसिपी को। Friends, welcome to our channel food fab. मैं हूँ मोना, आपका स्वागत है हमारे चैनल food fab में। नूडल्स को पकाने के लिए सबसे पहले हम एक पतीले में पानी लेंगे। पानी में जब बॉयल आने लगे तो फिर हम उसमें एक चम्मच जितना नमक ऐड करेंगे और नमक ऐड करने के बाद हम उसमें दो टेबल स्पून लगभग Cooking oil ऐड करेंगे। यहाँ कलर के लिए मैंने आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर का इस्तेमाल किया, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और चलेंगे हम इसमें नूडल्स डालने की प्रोसेस में। तो यहाँ मैंने वेज का नूडल लिया है फ्रेंड्स, लेकिन यहाँ पे हम वेज का इस्तेमाल आज नहीं करने वाले हैं। आपने नीचे हेडलाइन पढ़ ही लिया होगा कि आज हम इसे गार्लिक और चिली का इस्तेमाल करके बनाने वाले हैं, एकदम स्पाइसी, टेस्टी और यमी। तो चलिए अब हम इसे उबलते हुए पानी में ऐड करेंगे। आप इसे यहाँ मैगी की तरह तोड़ तोड़ कर इसमें ना डालें, क्योंकि जैसे ही आप इसे उबलते हुए पानी में डालेंगे वैसे ही ये लेयर बाय लेयर खुलना शुरू हो जाएगा। तो देखिए यहाँ हमारे नूडल्स खुलने स्टार्ट हो गए। एक मिनट के बाद ये सारे परतें एक एक करके खुलने लगी हैं। इसे ही सारी परतें खुलने लगेंगी। इसे हमें ज़्यादा नहीं चलाना है, इसे हमें नाइन्टी परसेंट तक कम्प्लीटली पकाना है। तो इसे हम बॉयल होने के लिए आराम से छोड़ देंगे। बीच बीच में हम इसे चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे बैठे ना। नूडल्स बॉयल करने से पहले हमने पानी में Cooking oil का इस्तेमाल किया था, जिसकी वजह से हमारे ये नूडल्स आपस में चिपकेंगे नहीं। तो पाँच मिनट के बाद हमारे नूडल्स अच्छी तरीके से पक जाते हैं। इसे हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, यहाँ हमें इसे सिर्फ नाइन्टी परसेंट तक ही बॉयल करना है। तो आप इसे चेक करने के लिए अपनी चुटकियों के हेल्प से इसे तोड़ कर देख सकते हैं। अगर ये ईज़िली टूट जाता है तो आप देख सकते हैं, ये मैंने अपने चुटकियों की हेल्प से इसे तोड़ कर देखा तो ये आसानी से टूट गया है। तो ये हमें बस इसी स्टेज तक इसे पकाना है और ये कलर भी कितना ट्रांसपेरेंट हो गया है। तो अब हम चलेंगे इसे एक स्ट्रेनर की हेल्प से छान लेंगे, सारे पानी को अलग कर लेंगे और इसे एक प्लेट में निकाल कर हम फैला देंगे। अब हम इसमें दो चम्मच तेल डालकर इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और प्लेट में फैला देंगे। तेल डालने से हमारे नूडल्स खिले खिले रहेंगे, ये आपस में चिपकेंगे नहीं। आप यहाँ किसी भी तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं जो आप खाते हो। मैं यहाँ पे सरसों के तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब हम एक पैन या कढ़ाई लेंगे, उसे गर्म करेंगे और उसमें लगभग दो से तीन बड़े चम्मच तेल डालकर उसे थोड़ा गर्म कर लेंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाए उसमें हम ऐड करेंगे अपने गार्लिक यानी कि लहसुन को। लहसुन जब थोड़ा फ्राई हो जाए तो हम उसमें ऐड करेंगे लगभग आधे मिनट के बाद Onion को, और Onion डालकर हम दोनों को साथ में मिक्स कर लेंगे। लगभग एक मिनट तक दोनों को साथ में फ्राई करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो हरी मिर्च जो मैंने इसे बारीक चॉप कर लिया है, और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे हम।
सबको हम तब तक साथ में फ्राई करेंगे जब तक कि हमारे प्याज का कलर लाइट गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो देखिए यहाँ प्याज का कलर लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच भरकर Red Chilli powder. आप यहाँ Red Chilli powder की जगह Red Chilli सॉस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप Red Chilli सॉस का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप Red Chilli powder को स्किप करें यहाँ पे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे लगभग एक चुटकी जितना काली मिर्च का पाउडर। काली मिर्च से हमारे चाउमीन में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अगर आपके पास काली मिर्च का पाउडर ना हो तो आप काली मिर्च को कूट कर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो लगभग आधे मिनट तक इसे फ्राई करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच white vinegar और दो बड़े चम्मच dark soya sauce. इन सारी सॉस को भी आधे मिनट तक फ्राई करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे अपने बॉईल किए हुए नूडल्स को और नूडल्स डालकर हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। मैं यहाँ पे स्पैचुला की हेल्प से मिक्स कर रही हूँ। अगर आपको मिक्स करने में स्पैचुला से प्रॉब्लम हो रही है तो आप यहाँ पे दो फोक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नमक का इस्तेमाल यहाँ पर मैंने आधी छोटी चम्मच का किया है। आप यहाँ पे अपने स्वाद के अनुसार करें, लेकिन बहुत ही सावधानी से करें, क्योंकि यहाँ पे जो मैंने सॉस इस्तेमाल किया है उन सॉस में भी नमक ऑलरेडी रहते हैं। तो अब हम इसे लगभग 10 मिनट तक ऐसे ही फ्राई करेंगे। तो देखिए ये 10 मिनट के बाद इसका कलर कितना खूबसूरत हो गया है। तो अब हम चलेंगे इसे सर्व करने के प्रोसेस में। लगभग 10 मिनट के बाद हम इस गैस के फ्लेम को ऑफ करेंगे और एक सर्विंग प्लेट में इसे सर्व करेंगे। जितने भी चाइनीज़ फूड होते हैं उसे हम गरम गरम ही सर्व करते हैं। गरम गरम सर्व करने के बाद इन सब का खाने का मज़ा दुगुना हो जाता है। हम यहाँ पर चाउमीन को भी गरम गरम सर्व करेंगे। गरम गरम खाने पे तो ये और भी ज़्यादा लाजवाब लगेगा। तो लीजिए तैयार है हमारा बहुत ही tasty delicious garlic chilli chowmein. अगर आप लहसुन प्याज खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप इसे बिना लहसुन प्याज का भी सारी सॉस को ऐड करके बना सकते हैं। ये बिना लहसुन प्याज का भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप अब इस चाउमीन को किसी भी मंचूरियन या फिर चिली के चिकन चिली, पनीर चिली किसी भी चीज़ के साथ सर्व करें, खाने में सबके साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। इस चाउमीन को बिना किसी एडिशनल चीज़ों के बगैर भी खा सकते हैं, ऐसे भी खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है। और अब आप भी इस टेस्टी डिलीशियस नूडल्स को अपने घर पे बनाएं, खाएं और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी है। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इसे शेयर करें। और हमसे जुड़े रहने के लिए आप हमें अब फेसबुक, इंस्टा और ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिसकी लिंक्स मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिए हैं। तो हम आपसे लेते हैं विदा और मिलते हैं आपसे अगली नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.